दोस्तों चमकिले और गुलावी रंग के स्वादिश्ट फल को ड्रेगन फ्रूट या पिताया कहा जाता है जो अमेरिका में खोजा गया था यह स्वाद में अच्छा होने के साथ स्वास्ते के लिए भी फादे मंद होता है यह अंदर से कीवी की तरह रसीला होता है इसमें काफी मातरा में एंटी ऑक्सिडेंट की गुण मौजूद होते हैं इसके लावा वाटेमिन C, प्रोटीन और केल्शियम भी भरपूर मातरा में पाय जाते हैं इसे आप बागी फऴू की तरह सेवन कर सकते हैं स्मूइधी बनाकर भी आप सेवन कर सकते हैं इसे आपालात के तौर पर भी खा सकते हैं इसके कई केवल आपको स्वस्थे रखने में बलकि आपकी हिरदय को भी स्वस्थे रखता है अगर कोई व्यक्ति वजन कम करना चाहता है तो ड्रैगन फ्रूट सबसे अच्छा होता है इसके बीजों में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है जो हमारे सरीर के लिए महत्पूर्ण होता है ड् दोनों का खत्रा कम हो सकता है ड्रैगन फ्रूट फैबर के एक अच्छा स्थरूत है इसलिए यह केवल रदय के लिए ही अच्छा नहीं है बलकि रख्त चाप और वजन को बना रखने में भी मदद करता है ड्रैगन फ्रूट में कहीं तरह के अंटि आक्सिडेंट होते हैं इनमें को शिकाओं को सुरक्षा करने वाले योगिक भी होते हैं इनमें पाय जाने वाले कुछ मुख्य अंटि आक्सिडेंट बेटा लेंस हैड्रोकलिसिन मैंट्स और फ्लेरिनाइट्स होते हैं जो स्वास्ते के लिए बहुत ही लाबतायक होते हैं ड्रैगन फ्रूट का लाल और सफेद दोनों भाग इंसुलीन को कम करने में मदद करता है यह लीवर के फैट को कम करता है और इसके साथ ही यह आपके मेटाबॉलिजमे को बढ़ाता है और इसका असर सिर्फ एक बार नहीं बलकि लंबे समय तक रहता है दरसल ड्रैगन फ्रूट फाइबर और अं धमनियों को भी दुरुस्त रखते हैं ड्रैगन फ्रूट में अत्यधिक मात्रा में खनीज होते हैं खासकर पोटेशियम और कैल्शियम जो हड्डियों की सनरचना को बनाय रखने में मदद करते हैं पोटेशियम सरीर में पी एच और पानी की लेबल को संतुलित रखने में मदद करता है ड्रैगन फ्रूट वाटेमिन सी का भी मुख्य स्तरोथ होता है यह प्रति रक्षा को मजबूत करने में मदद करता है और सरीर में आरन और शोशित करने में भी मदद करता है इससे सरीर में कोलेजियन का पादन होता है जो दातों को स्वस्थे और तवचा को स्वस्थे बनाता है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगले एपिसोड में फिर से मिलूगा तब तक के लिए नमस्कार